पावन पर्व की तेयारी में दुकान उपर उम्डी महिलाओं की भीड हिंदु पंचांके निसर हर वर्ष कार्तिक मास्की कृष्णि पक्षयतुर्थी को बनाया जाने वाला कर्वाचौत के पावन पर्व महिलाओं के लिए एहम माना जाता है जिसमें महिलाओं सर्जने सवरने के लिए सोला श्रेंगारवा पूजापाड की सामगरियादी की खरीदारी करती हैं पती पत्नी के प्यार विश्वास और समर्पन कत्योहार कर्वा चौथ 13 अक्टूबर को मनाया गया कर्वा चौथ पर सुहागिन महिलाएं दिन भरवत रखते हुए सोला सिंगार कर अपनी पती के प्रती समर्पित होकर उनके लिए उत्तम स्वास्ती दीरगाईयों और जन में जन्मानतर तकहर बार पती के रूप में प्राप्त करने के लिए मंगल कामना करती है कर्वा चौथ का अर्थ है कर्वा यानि मिट्टी का बर्दन चौथ यानि की प्रतम पूजे गड़ी श्री की प्रतम दिथी चतुर्थी और इस दिन मिट्टी के जल में कर्वा भर कर पूजा कर रात्री को जानते कर पती के हांतों से जलपान कर ग्रहन कर पत्नी पती की लं भी उम्र की काम ना करते हुए इस सुरत को पूरा करती है